तो क्या हमारे head of the table tribal chief के पुराने वाले अवतार में आ सकते हैं बिग डॉग वाले, जहां पर वो वेस्ट पहन के आए थे। और पॉल हेमन ने बता दिया है कि अभी तो ये शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है कि आप ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन के अंदर। तो सब पहले बात करते हैं इंडिया के बारे में। तो भारत के दो शेर जो कि अमेरिका के अंदर अपना बाजा बजाते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि सतनाम सिंह और हमारे Jinder Mahal जो कि फॉर्मर डब्ल्यू सुपरस्टार और करंट ए डब्ल्यू सुपरस्टार रह चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सतनाम सिंह और हमारे Jinder Mahal ने साथ में मिलकर टैग टीम चैंपियनशिप का तख्त हासिल किया है, वो भी ट्रिपल ए के अंदर। अब देखते हैं इनका फ्यूचर इन दी प्रमोशन और ऑल एलिट रेसलिंग के अंदर क्या होता है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं सीएम पंक के बारे में। तो सीएम पंक का कहना यह है कि wwe वाले एक ऐप के ऊपर काम कर रहे हैं जो कि जाएगा wwe सुपरस्टार और एम्प्लॉयज़ के पास, यानी कि वो इस ऐप का यूज़ कर सकते हैं कभी भी wwe से छुट्टी लेने के लिए जब उनका मन चाहे तब, यानी कि wwe के सुपरस्टार आप कभी भी छुट्टी ले सकते हैं परफेक्ट तरीके से इज्जत के साथ। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉल हेमन के बारे में। तो एक तरीके से स्पॉइलर दे दिया है कि पॉल हेमन वो कहते हैं कि 2.0 ब्लड लाइन के अंदर भौकाल और तहलका मच चुका है, तुम लोगों को आइडिया भी नहीं है इस फैक्शन के अंदर कौन के कौन से सुपरस्टार आने वाले हैं। अभी तो बस 2.0 ब्लड लाइन चल रही है, आपको ये नहीं पता कि 2.3 भी ब्लड लाइन आने वाली है, यानी कि 3.2 भी ब्लड लाइन आने वाली है परफेक्ट तरीके से इज्जत के साथ। और इस ब्लड लाइन के अंदर कई सारे मेंबर्स जुड़ने वाले हैं जो कि ब्लड लाइन से बिलोंग करेंगे। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं वाइपर रैंडी ऑर्टन के बारे में। हम लोगों ने कितने बेसब्री से इंतजार किया था रैंडी ऑर्टन के रिटर्न के लिए। सर्वाइवर सीरीज में वो आते हैं, लेकिन तब से लेके आज तक वो किसी भी पेपर के अंदर नहीं जीते हैं। ट्रिपल एच को भी लग रहा होगा कि मैं वाइपर रैंडी ऑर्टन के साथ क्या कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों बस ये अब शुरुआत है। रैंडी ऑर्टन 2025 के अंदर बनने वाले हैं आपके न्यू वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन, और देन उसके बाद Randy Orton versus John Cena का मैच होने वाला है इस चैंपियनशिप बेल्ट के लिए, और वहां पर जाके जॉन सीना हराएंगे रैंडी ऑर्टन को और वो बन जाएंगे आपके 17 time world heavyweight champion in WWE। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं आज से 11 साल पहले समर स्लैम के अंदर the beast incarnate Brock Lesnar का सामना हो चुका था the best in the world CM Punk के सामने, और ये मैच बहुत ही कमाल का था। इस मैच के अंदर इन दोनों भी खिलाड़ियों ने एक दूसरे को डिस्ट्रॉय कर दिया एक दूसरे को हराने के लिए। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये मैच था 5 स्टार रेटिंग वाला मैच, और लास्ट मोमेंट पर यहाँ पर ब्रॉक लेसनर खतरनाक तरीके से अपना फिनिशर F5 लगा के सीएम पंक को हरा देते हैं, और वो F5 उन्होंने लगाया था स्टील चेयर के ऊपर। तो देखो पेन कितना हो चुका होगा सीएम पंक को, लेकिन उसके बाद इनके बीच हमको कभी भी मैच देखने को नहीं मिला। तो नेक्स्ट एंड फाइनल अपडेट जुड़े है ट्राइबल चीफ रोमन रेंस से। तो कई सारे लोगों का कहना यह है कि अब तो रोमन रेंस का बेबी फेस टर्न हो चुका है, तो पुराना वाला रोमन रेंस अब वापस आना चाहिए वेस्ट के साथ। तो दोस्तों wwe से कुछ भी नहीं करने वाली, कहीं से लेकर कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला। रोमन रेंस पुराने अवतार में वापस कभी भी नहीं आने वाले। और दोस्तों मैं आपको बता दूं उस वेस्ट का वेट है यानी कि तेरह चौदह किलो नहीं बल्कि उन्नीस या फिर अठारह किलो का वेट रोमन रेंस अपने चेस्ट के ऊपर पहले लेके घुमा पड़ते थे, इसलिए उनको बिग डॉग कहा जाता था। लेकिन अब वो किरदार रोमन रेंस का कभी भी वापस नहीं आने वाला। तो दोस्तों ये वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।